दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को Upsc_nda के Educational Qualification के बारे में बताने वाला हूं। आप सभी को पता है कि NDA की जो वैकेंसी होती है वो वर्ष में दो बार आती है। वो Indian army, air force, navy और नेवल एकेडमी में ऑफिसर रैंक के लिए ये वैकेंसी आती है, जैसा कि आप सभी को ये पता होगा। और इस वीडियो में मैं आप सभी को इसी से रिगार्डिंग जो डाउट होते हैं कैंडिडेट का कि क्या Indian army, air force, navy के अलग-अलग वैकेंसीज, अलग-अलग वैकेंसीज के लिए अलग-अलग Educational Qualification होती है, क्या आर्ट या के स्टूडेंट फॉर्म फिल कर सकते हैं, साइंस या कॉमर्स के स्टूडेंट फॉर्म फिल कर सकते हैं, ये सभी डाउट का निचोड़ मैं इस वीडियो में क्लियर करने वाला हूँ। डिटेल में बात करने वाला हूँ। अलग-अलग पोस्ट के लिए अलग-अलग तरह की Educational Qualification होती है क्या, उस सब के बारे में आप सभी को बताने वाला हूँ इस वीडियो में। सो स्टूडेंट्स, इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना, सब डाउट क्लियर हो जाएगा आप सभी का। इससे पहले मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि इसी तरह का अपडेट पाने के लिए डिफेंस से रिलेटेड आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और लाइक जरूर कर देना इस वीडियो को। सो चलिए हम लोग इंडियन आर्मी के लिए आप सभी को दिखा देता हूं। इंडियन आर्मी के लिए जैसा कि आप लोग देख रहे होंगे कि NDA में आर्मी के लिए किसी भी स्ट्रीम के स्टूडेंट्स फॉर्म फिल कर सकते हैं, चाहे वो आर्ट्स हो या कॉमर्स हो या साइंस हो, कोई भी स्ट्रीम के स्टूडेंट फॉर्म फिल कर सकते हैं। और ट्वेल्थ अपीयरिंग स्टूडेंट भी फॉर्म फिल कर सकते हैं। ट्वेल्थ पास आउट और अपीयरिंग दोनों कैंडिडेट फॉर्म फिल कर सकते हैं NDA के लिए। और बात आती है NDA में एयरफोर्स के लिए, तो एयरफोर्स में ट्वेल्थ में पास होना चाहिए या अपीयरिंग कैंडिडेट दोनों, उनका पीसीएम होना चाहिए ट्वेल्थ में, उनका सब्जेक्ट फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ होना चाहिए, वो एयरफोर्स के लिए फॉर्म फिल कर सकते हैं। और इसमें अपीयरिंग स्टूडेंट भी फॉर्म फिल कर सकते हैं। आप सभी को मैं बता दूं कि NDA के लिए जो वैकेंसी आती है उसमें ट्वेल्थ में अपीयरिंग स्टूडेंट जिनका एग्जाम होने वाला है इस वर्ष वो कर सकते हैं। एलेवेंथ में अपीयरिंग स्टूडेंट नहीं कर सकते, ट्वेल्थ अपीयरिंग स्टूडेंट कर सकते हैं और ट्वेल्थ पास आउट स्टूडेंट्स कर सकते हैं इसके लिए ऑनलाइन। अब बात आती है NDA में नेवी के लिए, तो नेवी के लिए ट्वेल्थ पास होना चाहिए या ट्वेल्थ अपीयरिंग होना चाहिए, पीसीएम होना चाहिए इसके लिए भी। एयरफोर्स, नेवी और नेवल एकेडमी के लिए ट्वेल्थ में पास आउट या अपीयरिंग स्टूडेंट जिनका सब्जेक्ट पीसीएम हो, फिजिक्स केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स हो, वो फॉर्म फिल कर सकते हैं नेवी के लिए। और यानी कि साइंस का बात ये सब मिलकर ये होती है कि जो स्टूडेंट साइंस लेकर के पढ़ रहे हैं, पीसीएम है, वो किसी भी टोटल यानी चार स्ट्रीम होते हैं NDA में, एयरफोर्स, नेवी, आर्मी और नेवल एकेडमी, उन चारों पोस्ट के लिए वो फॉर्म फिल करते समय वो मार्क लगा सकते हैं, वहाँ पे ऑप्शन दिया रहता है। सो आप चारों के लिए एलिजिबल होते हैं पीसीएम वाले। अब बात आई यहाँ पे नेवल एकेडमी के लिए, नेवल एकेडमी NDA अलग होती है और नेवल एकेडमी एक अलग होती है, naval academy NA। So naval academy के लिए भी ट्वेल्थ पास स्टूडेंट या ट्वेल्थ अपीयरिंग स्टूडेंट जिनके पास पीसीएम है, जो पीसीएम लेकर के पढ़ रहे हैं, उनके लिए यह है नेवल एकेडमी के लिए वो भर सकते हैं। आर्ट, आर्ट और कॉमर्स स्ट्रीम के स्टूडेंट सिर्फ और सिर्फ इंडियन आर्मी के लिए ही एलिजिबल होते हैं NDA के लिए। सो आप सभी का Educational Qualification से रिलेटेड डाउट क्लियर हो गया होगा। अगर आप लोगों को कोई भी डाउट होती है तो NDA से रिगार्डिंग, तो आपके लिए एक प्लेलिस्ट मैं बना देता हूं, आप प्लेलिस्ट में जाकर के सब कुछ देख सकते हो। और डिस्क्रिप्शन में मैं एज, age limit से जो भी रिलेटेड वीडियो है वो मैं इस डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ, आप लोग जाकर के जरूर देख लेना। सो जय हिंद, जय।